ठंड का मौसम शुरू हो चुका है और नागपुर में अभी भी ठंड का असर देखने को नहीं मिल रहा है। अगले कुछ दिनों तक नागपुर में तापमान गिरने की संभावना है। हवा में चक्रवात बनने से नागपुर जिले में कुछ स्थानों पर गरज के साथ बारिश की संभावना है। इससे तापमान तुरंत कम नहीं होगा। रविवार को नागपुर का अधिकतम तापमान 28 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम तापमान 17 डिग्री सेल्सियस रहा। मौसम विभाग के मुताबिक पश्चिमी विक्षोभ ने गुजरात से मध्य प्रदेश तक चक्रवात बना दिया है, जिससे हवा में नमी बढ़ गई है। इसी तरह बंगाल की खाड़ी में भी कम दबाव का क्षेत्र बन रहा है। इससे नागपुर सहित विदर्भ में नमी आ रही है। नागपुर समेत विदर्भ के कई जिलों में तूफानी हवाओं के साथ बारिश होने की संभावना है। नागपुर जिले की बात करें तो यहाँ गरज के साथ बारिश हो सकती है। हालांकि तापमान में अचानक कोई गिरावट नहीं होगी। मौसम विशेषज्ञों का कहना है कि चार से पाँच दिनों के बाद तापमान में गिरावट होने की संभावना है और उसके बाद ठंड महसूस होगी।
तो अभी देख रहे हैं जैसे कि हम आने वाले एक से दो दिनों के लिए विदर्भ के मौसम में थोड़ी सी परिवर्तन हुए हैं। तो आज और कल के लिए जो वेदर है वो थोड़े से डिस्टर्ब रहेंगे, मतलब वेदर क्लाउडी रहेंगे और कहीं-कहीं कुछ जगहों पे ओलावृष्टि की भी संभावना बन रही है एवं साथ में गरज चमक भी होंगे। और ये जो वेदर है ये अगले दो से तीन दिनों के लिए एज इट इज़ बनी रहेगी। उसके बाद हम देखेंगे थ्री से फोर डेज़ के बाद, मतलब उनतीस तीस के आसपास वेदर खुल जाएगा और मौसम में चेंजेज आएंगे। दिन के तापमान में फिर से वृद्धि होने देखने को मिल जाएगी और रात के तापमान में फिर से थोड़े से न्यूनतम तापमान जो होते हैं वो गिरावट देखने को मिलेगी। लेकिन अभी दो दिनों के लिए जो मौसम बने रहेंगे एज इट इज़ बने रहेंगे, आसमान में बादल छाए रहेंगे और उसके साथ साथ अभी जो तापमान है दिन का वो थोड़ा सा गिरेगा उस और रात का तापमान जो है एज इट इज़ बना रहेगा। तापमान सत्रह से उन्नीस डिग्री रहने की संभावना बन रही है विदर्भ के जिलों के लिए।
INBCN NEWS के लिए अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।